हेलो गाईज आज हम वीडियो में बताने वाले हैं कि जो मारा आइटल P40 फॉन है तो आइटल P40 फॉन की सेटिंग्स पर जाकर जो मारे फॉन में डाटा वार्निंग लिमिट है तो डाटा वार्निंग की लिमिट को कैसे सेट कर सकते हैं हाइटल पी 40 फॉन की सेटिंग्स पर जाकर तो आज हम वीडियों बताने वाले हैं कि डाटा वारिंग लिमिट को आप सेट कैसे कर सकते हैं हाइटल पी 40 फॉन की सेटिंग्स पर जाकर तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और आप भी phone की setting से open हो जाएगे तो कैसे आप इसे आप warning limit को set कर सकते नहीं बस् आप data limit कैसे लगा सकते हैं फोन में तो simply आप देख सकते हैं कि setting वह रही है तो आपको spot and weathering setting पर जाना है पी data लिमिक सेटिंग पर जाकर जो भी आप warning के limit को set करना चाते हैं तो यहां से कर सकते हैं simply हम set करना चाते हैं इसमें 500 MB या जीवी 500 GB भी आप set करते हैं तो आपकी data warning के limit आपके phone में set हो जाएगे तो इस तरही से भी आप data warning के limit को set कर सकते हैं ITL P40 phone में simply आपको options में मिलता है तो यहां से search करके भी settings पर जा सकते हैं आपको search करना होगा data warning या फिर डाटा limit आप सर्च कर दें डाटा limit settings आपके open हो जाएगी जहां से इसको open करके data warning के limit को आप यहां से set कर सकते हैं को भी limit वेर आप लगाना चाहें फोन में तो यहां से आप लगा सकते हैं और set कर सकते हैं आपको वीडियो अच्छे लगी तो लाइक करें subscribe करें बैल आइकन दवाने ना भुलें thank you next video के लिए इंतिजार करें thank you video अच्छे लगी तो